चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के current affair डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation, special day, MCQD, news of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, aman sir wifistudy थोड़ा आपको कंटेंट अवेलेबल हो सके। आज के दिन की शुरुआत जो हाल फिलहाल में न्यू टेलीकॉम बिल की जो है अनाउंसमेंट की गई है, कौन से देश की गवर्नमेंट के द्वारा की गई है, तो आंसर है भारत। भारत के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्टर है अश्विनी वैष्णव जी, इनके द्वारा कहा गया है कि इंडिया एक new version of data protection bill जो है लेके आएगा, जो कि IT ministry की तरफ से एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट है। और इस डाटा प्रोटेक्शन में जो है डिजिटल इंडिया एक्ट में चेंजेस लाए जाएंगे। ऑनलाइन अकाउंटेबिलिटी जो है, जो कि ऑनलाइन जितने भी प्लेटफॉर्म है उनकी बनती है, जो भी वो पब्लिश करते हैं, तो उसी में जो है बदलाव लाए जाएंगे। Day to day work life में आप सभी जानते हैं कि ऑनलाइन जो है डाटा प्रोटेक्शन की रिक्वायरमेंट होती है, तो इस वजह से ये बदलाव लाया जाएगा। उसके अलावा जुडिशियल कम्युनिटी को भी कहा गया है कि अगर वो कोई भी जुडिशियल सिस्टम के अंदर वर्किंग देखते हैं तो उसका एक्सपीरियंस वो गवर्नमेंट के साथ शेयर गवर्नमेंट के साथ शेयर कर सकते हैं, जिससे और बदलाव जो है ला सके। कुछ एग्जाम्पल जैसे सैटर्न सेतु इनिशिएटिव जो है प्राइम मिनिस्टर मिशन है कर्मयोगी, जिसमें ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर जो है टारगेट करना चाहते हैं और सभी मिनिस्ट्रीज को ये एडवाइस देते हैं कि वो अपने इनोवेटिव प्रोग्राम्स जो है गवर्नमेंट तक पहुँचाएँ। तो ये एक और इनिशिएटिव है। Let's see the next question. IB जो है, आईबी मिनिस्ट्री ने इनवाइट किया है इंडिया जो इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री की इनवाइट किया है कितने क्रिएटिव माइंड्स को, तो एक एंट्री है ये 75 क्रिएटिव माइंड्स की, तो जो फिल्म जगत में कुछ बदलाव जो हैं ला सकें। तो ministry of information and broadcasting का अनाउंसमेंट है कि 75 क्रिएटिव माइंड्स जो हैं उनको अलाउ किया जाएगा, लेकिन इसके लिए जो है पूरी ज्यूरी बैठेगी और पूरी ज्यूरी डिसाइड करेगी कौन कौन से 75% जो है जो जो है हिस्सा बन सकते हैं। तो ये international film festival of India का जो है सेगमेंट होगा जो कि गोवा में, ठीक है, इसी में एनकरेज किया जाएगा कि जो क्रिएटिव टैलेंट्स हैं वो सब जो है पार्टिसिपेट कर सके। देखिए इससे पहले इसका अनाउंसमेंट जो है हमारे 75 वर्ष पूरे होने पर भी जो है किया गया था 2021 में। ये सेकंड जो है टर्म एडिशन है जिसमें ये अनाउंसमेंट किया गया। इससे पहले आज़ादी के अमृत महोत्सव में भी अनाउंसमेंट किया गया था। सिंबॉलिक रहेगा ये, है ना। और देखिए जो इसमें जूरी होने वाली है वो नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की तरफ से होने वाली है, और ये जो है अभी fifty third edition of international film festival है उसी के साथ जो है होने वाला है। Let's see the next question. प्रधानमंत्री कौन से बने हैं हाल फिलहाल में यूनाइटेड किंगडम के न्यू, तो आंसर इस क्वेश्चन का लिज ट्रस। तो ऋषि सुनाक जो है इस गेम में पीछे रह गए और बहुत सारे रीज़न है इसकी। तो ब्रिटिश कंजर्वेटिव पार्टी ने अपना न्यू लीडर जो है चुना है और ये जो है यूके के फॉरेन मिनिस्टर भी रह चुके हैं एक साल। तो अभी ये फॉर्मली अपॉइंट किए जाएंगे क्वीन एलिजाबेथ के द्वारा, आज ही अपॉइंट किए जाएंगे नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर के रूप में। तो इनका जो स्टेटमेंट है ये है कि ये जो है कट टैक्स कट करना चाहते हैं और इकोनॉमी को ग्रो। वैसे आप सभी जानते हैं कि यूके की इकोनॉमी इंडिया से पीछे हो गई है कुछ मामलों में, तो अब ये इनका चैलेंज भी रहेगा। तो एक बड़ा update. Let's see the next question. हाल फिलहाल में दो रशियन डिप्लोमेट जो है ये इनको मारा गया है और कुछ लोकल भी जो है उनकी भी मृत्यु हुई है। कहाँ पे? तो काबुल में। देखिए यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट अपडेट है, जैसे Russia one of the few countries है जो कि जिसने काबुल में अपनी एम्बेसी मेंटेन रखी है तालिबान के टुक ओवर करने के बावजूद भी, ठीक है, बहुत सारे देश हट भी चुके थे। तो अभी हाल फिलहाल में अफगानिस्तान में एक जो है सुसाइड अटैक हुआ जिसमें दो रशियन डिप्लोमेट जो है एम्बेसी के बाहर ही और उसके अलावा बहुत सारे लोकल जो है उनकी मृत्यु हुई है। ये बहुत बड़ी कैजुअलिटी है। अफगानिस्तान के डेप्यूटी स्पोक्स पर्सन जो बिलाल करीम हैं, इन्होंने कहा कि इन्वेस्टिगेशन इस पर चल रहा है। अफगानिस्तान पुलिस जो है इस पर देख रही है कि किस वजह से, किस तरह से ये जो है अटैक किया गया, तो इम्पोर्टेंट है। Let's see the next question. हालांकि मॉस्को तालिबान गवर्नमेंट को रिकॉग्नाइज करता नहीं है, जैसे पूरा वर्ल्ड नहीं रिकॉग्नाइज करता, लेकिन फिर भी इनके बीच में एग्रीमेंट रहते ही हैं। देखिए प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा हाल फिलहाल में पीएम श्री स्कीम के अंतर्गत कितने स्कूल्स का जो है अपग्रेडिंग का अनाउंसमेंट किया गया, तो आंसर इस क्वेश्चन का चौदह हज़ार पाँच सौ स्कूल। तो फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड स्कूल जो हैं जो कि प्रधानमंत्री school for rising India PM Shri योजना जो है इसके अंतर्गत जो है अपग्रेड किए जाएंगे। तो अपग्रेड में डेफिनेटली जो है बदलाव लाए जाएंगे, टेक्नोलॉजी बेसिस पे डिस्कवरी ओरिएंटेड जो है स्कूल्स को बनाया जाएगा, ठीक है, लर्न सेंट्रिक जो है वे ऑफ टीचिंग जो है उसमें चेंज किया जाएगा, जैसे technology, smart classroom, sports and more, इन सब चीज़ों पे। ये न्यू जो हमारे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का ट्रांसफॉर्मेशन एजुकेशन सेक्टर को बदलने के लिए है, उसी का ही एक जो है पार्ट है। Let's see the next question. देखिए हाल फिलहाल में 6.6 मैग्नीट्यूड का एक अर्थक्वेक आया और 46 लोगों की मृत्यु हुई, कहाँ पे? तो आंसर है चाइना। तो चाइना का जो सदर्न वेस्टर्न पार्ट है वहाँ पे ये अर्थक्वेक आया, 46 पीपल डाइड, और तो ये एक दुखद घटना, और इसकी वजह से डेफिनेटली घर तो डैमेज होंगे ही, इलेक्ट्रिसिटी डिस्कनेक्ट होगी। तो बेसिकली जो लोकेशन है वो है कैपिटल चेंगदू लोकेशन कैपिटल है ये, ठीक है। यहाँ पे कोविड रिस्ट्रिक्टेड लोकेशन भी है, तो लोग यहाँ पे अपने अपार्टमेंट से बाहर भी नहीं निकल सकते थे। अर्थक्वेक जो 6.6 का आया तो उसका जो डिस्टेंस रहा वो 43 किलोमीटर का रहा, एक ह्यूज डिस्टेंस हम कह सकते हैं। तो बहुत नुकसान हुआ है चाइना को यहाँ पे। Let's see the next question. कौन सी कंट्री ने पोस्टपोन किया है रेफरेंडम ऑक्यूपाइड रीजन्स का? तो डेफिनेटली रशिया ने जो है रेफरेंडम जो है इसको जो है आगे डिले कर दिया है। देखिए ऑक्यूपाइड रीजन मतलब रशिया ने यूक्रेन पे अटैक किया तो यूक्रेन की सदर्न सिटीज़ जैसे कैरोसोन हो गया और भी कुछ सिटीज़ हैं, ठीक है, कैरोसोन हो गया, ज़ैप्रोजिया हो गया, ये सब रीजन जो हैं ये अब रशिया के अंडर आते हैं। लेकिन रशिया ने कहा है कि हम इन पे रेफरेंडम कराएंगे सो डैट कि हम इनको अपना भाग बनाने से पहले एक बार रेफरेंडम करा दें। तो अभी रेफरेंडम का बोला था, लेकिन अब जो है इन्होंने डिले कर दिया है रेफरेंडम को। कारण बहुत सारे हैं कि अभी वॉर चल रही है and many other reasons also. Let's see the next question. कौन सी कंट्री में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन हिट कर गया है चौबीस सालों में अभी तक का हाई है 80% अबव, तो ये टर्की में बुरे हाल हो रखे हैं। हालांकि जो है टर्की का सबसे हाईएस्ट जो है वो 81.4% इन्फ्लेशन रहा है 1998 में, तो उस समय हाई इन्फ्लेशन था। और अब अभी जो अभी का इन्फ्लेशन है वो 80.21 है, मतलब नियरली थोड़ा सा ही एक बचा है, ठीक है। 24 सालों में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन ये देखने को मिला है, है ना। कॉस्ट ऑफ लिविंग जो टर्की में वो इंक्रीज़ हो चुकी है। अगर देखा जाए कि बैंक्स जो टर्की का जो सेंट्रल बैंक है उन्होंने जो है रेट्स भी कट किए 100 बेसिस, लेकिन फिर भी उससे जो है कोई इम्पैक्ट हो नहीं पाया। जो month on month consumer price जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है as it's 1.4% increment now. तो ये एक ऐसा आप बहुत सारे देशों में देख पा रहे हैं, इकोनॉमिक क्राइसिस होते जा रहे हैं। इंडियन रेलवे ने हाल फिलहाल में जो है फ्राइट लोडिंग जो है उसका बेस्ट जो है रिकॉर्ड अभी अपडेट किया है कि इतना जो है अगस्त मंथ में रिकॉर्ड किया गया है फ्राइट लोडिंग, तो 119 MT, तो 119 MT जो है ये रिकॉर्ड किया गया अगस्त के मंथ में। ये एक इंक्रीज़ है क्योंकि इससे पहले जो है 8.69 MT से कम था इससे पहले, तो यानी कि ये इतना इंक्रीमेंट मिला है, that is percentage में देखा है 7.86% का इंक्रीमेंट है। तो एक ये अचीवमेंट कह सकते हैं कि फ्राइट लोडिंग जो है इंक्रीज़ हो रही है। हालांकि साथ के साथ जो है अगर फ्राइट नेट टन किलोमीटर में देखा जाए तो वो 63 बिलियन हुई है अगस्त 2021 से लेके अगर हम कहें अब जो है 73 बिलियन है, तो ये भी एक इंक्रीमेंट है। तो ऐसे ही कोल के उसमें देखने को मिला है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन सी कंट्री ने जो है रेडीमेड गारमेंट जो मिलिट्री की यूनिफॉर्म जैसे हैं उन सभी पे बैन लगाया, उनके प्रोडक्शन पे, सेल, परचेस एंड हर एक चीज़ पे? तो आंसर है इस क्वेश्चन का कुवैत। देखिए ये इंसिडेंट तब देखने को मिला कि हाल फिलहाल में एक कुवैत में वीडियो क्लिप सर्कुलेट हुई जिसमें शॉपकीपर से फोर्सफुली जो है दो पर्सन जो है शॉपिंग का जो बिल है उसे एंग्रली ले रहे थे और उसका जो है ये बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट किया कि कुवैत की स्पेशल फोर्सेस ऐसा कर रही है क्योंकि उन्होंने कुवैत की स्पेशल फोर्सेस की ड्रेस पहनी थी। तो उसी के जस्ट बाद जो है कुवैत की मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स है और इंडस्ट्री जो है इनके द्वारा अनाउंस किया गया है कि किसी भी तरह का import export display sale readymade garments का जो कि मिलिट्री कुवैत की यूनिफॉर्म मिलिट्री यूनिफॉर्म से संबंधित है उसे जो है बैन कर दिया गया है। तो अगर ऐसा करते हैं तो जो है एक बड़ी पनिशमेंट होगी। अरब देश में, कुवैत एंड ऐसे देशों में होता भी ऐसा है, ठीक है। तो एक रिटर्न स्टेटमेंट जो है इसके ऊपर दी गई है। Let's see the quick point today. Recently SBI ने ये रिपोर्ट किया है कि इंडियन इकोनॉमी जो है थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनेगी 2029 तक, तो अच्छी बात है। और उसके अलावा जो है कौन सी कंट्री जो है जिसने अक्यूज़ किया है चाइना को कि ये ताइवान स्टेट को मिलिटराइज कर रहे हैं, सभी जानते हैं, और इंडिया ने इस चीज़ का अक्यूज़ भी किया, इंडिया ने कहा है, ठीक है। कौन सी कंट्री, यूएसए ने हाल फिलहाल में ये नेविडिया और एएमडी को कहा है कि वो चिप्स जो हैं चाइना को ना सेल करें, तो आज का कल का सवाल जो है जादूगोड़ा के ऊपर कि कौन सी माइंस है, तो ये जूल का आंसर बिल्कुल सही यूरेनियम माइंस है। आज का सवाल देखिए सिंगपट्टनम फोर्ट जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे दीजिए। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, Aman sir wifi study, report and win का ऑप्शन। और दोस्तों एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी, एक तो unacademy का लाइट सब्सक्रिप्शन आ चुका है जस्ट वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ में, तो आप ये अपॉर्चुनिटी अनलिमिटेड एक्सेस के लिए एक साल के लिए यूटिलाइज़ कर सकते हैं। आप जितने भी कोर्सेज हैं आप इन सब के लिए आप एक बार लाइव अमन कोड आज यूज़ करके देखिए, एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि आपको इस समय बहुत कम फीस पे इस कोड को यूज़ करके बहुत कम फीस पे अनलिमिटेड सब्सक्रिप्शन मिल रहा है। तो utilise this code live Aman और प्रोसीड टू पे करेंगे तो आपको जो है ह्यूज डिस्काउंट और अनलिमिटेड सब्सक्रिप्शन जो है देखने को मिलेगा। यूटिलाइज करिए इसे। बाकी सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.